नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एयर ट्रैफिक कंट्रोल की शिकायत पे सात इंडिगो एयरलाइंस के पायलट के ऊपर यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन जारी है, इंक्वायरी जारी है। और वो इंक्वायरी इंडिगो एयरलाइंस कंडक्ट नहीं कर रही है, DGCA कंडक्ट कर रहा है, directorate general of civil aviation conduct कर रहा है। इंडिगो के पायलट्स रिसेंटली बहुत न्यूज में रहे हैं। अभी 5 अप्रैल के लगभग की न्यूज है, लगभग 5 Indigo Pilots को नौकरी से निकाल दिया गया था, 5 या 6 एग्जैक्टली आप चेक कर लीजिएगा। क्यों निकाला गया था? क्योंकि इंडिगो कंपनी का यह बोलना था कि ये लोग स्ट्राइक की तैयारी कर रहे थे, धरना प्रदर्शन की तैयारी कर रहे थे, हड़ताल की तैयारी कर रहे थे, और इंडिगो जैसी एयरलाइंस में अगर हड़ताल हो गई तो पैसेंजर्स ऑपरेशन हर्ट हो जाएँगे, काफी भयंकर कॉमर्शियल नुकसान हो जाएगा एयरलाइंस का। तो इसलिए एयरलाइंस ने इन लोगों को नौकरी से निकाल दिया। अब 5 अप्रैल के 4 दिन बाद 9 अप्रैल को एक घटना हुई और उस घटना की रिपोर्टिंग एटीसी ने DGCA को की। एटीसी मतलब एयर ट्रैफिक कंट्रोल। अब यहाँ पे एटीसी ने क्या बताया DGCA को कि 7 इंडिगो के पायलट्स ने ये जो 121.5 मेगाहर्ट्ज की इमरजेंसी frequency होती है ना, इसका गलत प्रयोग किया। हमको समझना पड़ेगा कि ये गार्ड frequency होती क्या है, 121.5 मेगाहर्ट्ज की frequency होती क्या है। इस frequency को समझने के लिए यहाँ पे मैं विकीपीडिया के एयरक्राफ्ट इमरजेंसी frequency वाले पेज पे आपको लेके आया हूँ। इसको गार्ड frequency बोला जाता है। और इंटरनेशनली अगर आप देखो तो कहीं पे भी प्लेन उड़ रहा हो, कॉमर्शियल प्लेन की बात कर रहा हूँ, वो 121.5 मेगाहर्ट्ज पे एक डिस्ट्रेस कॉल दे सकता है। देखिए क्या होता है कि ये जो एविएशन वाला काम है, हवा में उड़ के जो पायलट्स जा रहे होते हैं, एयर होस्टेसेस जा रही होती है, they are doing a risky job. कभी भी इक्विपमेंट में फेलियर आ सकता है, हो सकता है कोई इक्विपमेंट ठीक तरीके से काम ना करे हो तो हम लोग को डायरेक्शन का ना पता चल पाए। तो उस केसेस में 121.5 frequency का इस्तेमाल करके ये जो एयरक्राफ्ट वाले हैं वो नियरेस्ट एयर ट्रैफिक कंट्रोल के साथ कनेक्शन बाँध सकते हैं। दूसरी तरीके से अगर आप देखो तो जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल वाले हैं वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल के हेडक्वार्टर्स में बैठ के लगातार ये मॉनिटर करते रहते हैं कि भाई कौन सा एयरक्राफ्ट कहाँ पे है। तो उनके पास इस प्रकार की स्क्रीनें होती हैं, इन स्क्रीनों के ऊपर लगातार कुछ छोटे-छोटे डॉट्स दिखते रहते हैं, उसमें पता चलता रहता है कि भाई एयरक्राफ्ट कहाँ पे उड़ रहा है। तो अगर मान लो कोई दो एयरक्राफ्ट कोलिजन कोर्स पे हो तो तुरंत उनको यहाँ पे सिग्नल भेज दिया जाएगा एटीसी के द्वारा 121.5 frequency पे कि ऊपर चले जाओ, नीचे आ जाओ, मतलब अपना you know direction बदल लो या फिर असेंड करो, डिसेंड करो, जो भी डायरेक्शन यहाँ पे एटीसी दे कंडीशन के हिसाब। तो इस 121.5 frequency का इस्तेमाल करके जो जहाज है वो एटीसी को से कांटेक्ट कर सकता है और जो एटीसी है वो जहाज के पायलट से कांटेक्ट कर सकता है और डिस्ट्रेस आप कह लो you know conditions में चीजों को रिजॉल्व कर सकता है। इसीलिए इस frequency को बोला गया एयरक्राफ्ट इमरजेंसी frequency. कॉमर्शियल और सिविलियन पायलट्स के लिए ये frequency बताई गई है 121.5 मेगाहर्ट्ज। लेकिन जब बात आती है मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स की, तब frequency बताई जाती है 243 मेगाहर्ट्ज। आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, ये फ्रीक्वेंसीज वहाँ पे काम कर रही होंगी अगर कोई आसपास एयर ट्रैफिक कंट्रोल है तो।
अब मैं आपको बताऊँ, एक और चीज के लिए इस 121.5 frequency का इस्तेमाल किया जा सकता है। दो प्लेन जो हवा में है उनके पायलट्स आपस में भी बात कर सकते हैं इस 121.5 frequency का इस्तेमाल करके। इस frequency पे कोई भी और प्रोपोगेशन नहीं होता है। ये रेडियो frequency जो 121.5 मेगाहर्ट्ज है, इसको स्पेसिफिकली रिजर्व किया गया है डिस्ट्रेस कम्युनिकेशन के लिए पायलट्स के द्वारा। तो इस पर्टिकुलर frequency पे कोई और एक्टिविटी नहीं होती, या तो दो पायलट्स आपस में बात कर रहे होंगे या फिर पायलट और एटीसी आपस में बात कर रहे होंगे। अब ऐसा बोला गया है कि जो 9 अप्रैल का दिन था, इस दिन ये जो पायलट्स थे वो इस 121.5 frequency का इस्तेमाल कर रहे थे आपस में बात करने के लिए। और बातचीत क्या हो रही थी कि भाई ये जो एयरलाइन है इंडिगो की, ये हमारी तनख्वाह नहीं बढ़ा रही, कोविड से पहले जो तनख्वाह हुआ करती थी कोविड के बाद घट गई है, अब वो बढ़ ही नहीं रही है। तो इस प्रकार की आपस में ये लोग बिचिंग कर रहे थे, बुराई कर रहे थे कंपनी की। अक्सर कर जो कंपनी के एम्प्लॉयज होते हैं वो इंटरनल उनके कुछ डिसेंशंस होते हैं, वो बातचीत करते रहते हैं कि यार मेरा बॉस इतना काम देता है, प्रमोशन नहीं हो रहा है, इतने साल से बात कर रहा हूं। ये बड़ी नॉर्मल बात है। प्रॉब्लम यहां पे यह है कि इन्होंने जिस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया है 121.5 मेगाहर्ट्ज, इस पे इनको बात नहीं करनी चाहिए थी और इसी के लिए इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और यूएस में अगर कोई 121.5 मेगाहर्ट्ज frequency का गलत प्रकार से इस्तेमाल करे तो उसके ऊपर पहला फाइन पड़ता है उन्नीस हजार डॉलर का और दूसरा फाइन शायद एक लाख चवालीस हजार डॉलर तक भी जा सकता है, उसका लाइसेंस तक भी कैंसिल हो सकता है। और यहाँ पे भी इन सात इंडिगो के पायलट्स के ऊपर एक गाज सी गिरी हुई है। There is a possibility कि इनका लाइसेंस कैंसिल हो जाए अगर एक टफ व्यू ले लेता है DGCA और इनके खिलाफ जो इल्जाम लगे हैं वो प्रूव हो जाते हैं तो। और एक पायलट के लिए उसके लाइसेंस से बड़ा कुछ भी नहीं होता है। करोड़ों रुपए की पढ़ाई, सालों की मेहनत इस एक लाइसेंस के लिए की जाती है और अगर वो लाइसेंस चला गया तो the pilot is as good as nothing. लेकिन यहाँ पे जो गलती हुई है पायलट से वो भी बहुत बड़ी है। देखिए, रेडियो ट्रांसमिशन जब आप खासकर ड्यूटी पे हो, प्रोफेशनलिज्म उसमें होना चाहिए और ओवरऑल प्रोफेशनलिज्म यहाँ पे वायलेट होगा। क्योंकि देखिए, इमरजेंसी सिचुएशन में अगर आप 121.5 frequency का इस्तेमाल कर रहे हो तो हो सकता है आपको कोई इमरजेंसी ना हो, बट किसी दूसरे प्लेयर को या किसी दूसरे एयरक्राफ्ट को उस समय पे इमरजेंसी हो। तो उस समय पे अगर उसने डिस्ट्रेस सिग्नल भेजा या डिस्ट्रेस मैसेज भेजा और आप ऑलरेडी वहाँ पे बातचीत कर रहे हो नॉन इंपॉर्टेंट, तो हो सकता है कि मैसेजेस क्लैश कर जाए, हो सकता है ठीक तरीके से आवाज ना पहुँचे एटीसी के अंदर, तो कोई और इंपॉर्टेंट इमरजेंसी जिसको जरूरत थी उसकी जरूरत यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हो जाए आपकी बेकार की बातों के चलते। इसलिए यहाँ पे Indigo Pilots के इस एक्शन को सीरियसली लिया जा रहा है। अब इंडिगो अपनी इंटरनल इंक्वायरी कंडक्ट कर रहा है नहीं कर रहा है पता नहीं, लेकिन DGCA यहाँ पे जरूर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। अब समझते हैं कि भाई Indigo Pilots के सामने इश्यूज क्या है। इनका यह बोलना है कि भाई कोविड 19 से पहले जो इनकी तनख्वाह थी वो बहुत अच्छी थी, कोविड 19 आया, इनकी तनख्वाहें कम हुई, दुनिया भर में तनख्वाहें कम हुई। एविएशन सेक्टर एक ऐसा सेक्टर था जो बहुत ज्यादा अफेक्टेड था कोविड पेंडेमिक।
अब ओवरऑल कोविड पैंडेमिक से हम बाहर निकल रहे हैं। इन पायलट्स का यह बोलना है कि जितनी हमारी कोविड से पहले तनख्वाहें थी उतनी हमारी तनख्वाह नहीं की गई है। इन पायलट्स का यह बोलना है कि कोविड से पहले इंडिगो की जो डेली फ्लाइट्स थी उससे ज्यादा अब इंडिगो की डेली फ्लाइट्स उड़ रही हैं, 1600 से ज्यादा डेली फ्लाइट्स इंडिगो की उड़ रही हैं। तो जो पहले ट्रैफिक था उस ट्रैफिक को अब इंडिगो ने मेंटेन कर लिया है, तो तनख्वाहें इंडिगो वाले क्यों काट रहे हैं, ये यहाँ पे इन पायलट्स का सवाल है। और जब इन्होंने स्ट्राइक प्लान की तो छह पायलट्स को यहाँ पे निकाल दिया गया। और अब आपस में बातचीत कर रहे थे, आप आपस में बैठ के बातचीत करो कि भाई हमारी तनख्वाह कम है तो, तो एक्शन नहीं बनता, क्योंकि ऑब्वियसली बात है, आप आपस में तो अपने कंसर्न शेयर कर ही सकते हो एक दूसरे के साथ। लेकिन 121.5 frequency पे बातचीत की, एटीसी ने पकड़ लिया तो DGCA इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। तनख्वाह की बात करें तो देखिए जो Indigo Pilots या फिर किसी भी एयरलाइन के पायलट की बात कर लीजिए, अच्छी खासी तनख्वाह मिलती है। अब मैं डायरेक्टली किसी पायलट से तो मैंने बात नहीं की है, लेकिन एक मेरे सीनियर हैं ऑफिस में, उनकी डॉटर इंडिगो में पायलट है, तो वो बताते हैं कि उनकी डॉटर की तनख्वाह लगभग छह लाख रुपए प्रति महीने है और शायद स्टार्टिंग सैलरी जो फर्स्ट ऑफिसर की होती है वो ढाई लाख से साढ़े तीन लाख रुपए के बीच में होती है पर मंथ। तो आप कह सकते हो कि भाई बहुत ही अच्छी तनख्वाह है, कहाँ मिल रहे हैं आज की डेट में यार पांच छह लाख रुपए प्रति महीने। कोई I am graduate हो शायद उसी को मिल जाए, उनमें से भी बहुत लोगों को नहीं मिलते। बिजनेस करने वाले लोग ही इतना पैसा कमा पाते हैं। एक normal employed person until unless वो बहुत ज्यादा एक्सेप्शनल नहीं हो, नौकरी में पांच छह लाख कमा ले महीने का बहुत कम चांस होता है। लेकिन कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा कि पायलट्स डिजर्व करते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं दुनिया में जो मोस्ट स्ट्रेसफुल जॉब्स है ना, उसमें एक जॉब पायलट की भी आती है। अगर दुनिया भर में मोस्ट स्ट्रेसफुल जॉब देखो तो news reporter, event coordinator, police officer, surgeon, इसमें एक एयरलाइन पायलट भी है। ऑयल रिगर जो कि समुंदर की गहराइयों में पानी के प्रेशर के अंदर ड्रिलिंग करता है। तो इस प्रकार की जॉब्स को मोस्ट स्ट्रेसफुल माना गया है, तो भाई पायलट की जॉब भी मोस्ट स्ट्रेसफुल है, तो इसलिए ये सैलरीज डिजर्व करते हैं। लेकिन ओवरऑल इनकी सैलरी उस लेवल पे बढ़ नहीं रही है, इनकी ये आप कह सकते हो अंदर से एक, एक ये है, मतलब शिकायत है। इस शिकायत को आगे रखने के चक्कर में छह लोग सस्पेंड हो चुके हैं और सात लोगों के ऊपर इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे चालू है। तो ये तो हो गई इनके एंड की बात। अब बात करते हैं एयरलाइंस के एंड की बात। इंडिगो के सामने भी सवाल उठे कि भाई आप पायलट्स की तनख्वाह क्यों नहीं बढ़ा रहे हो? तो इंडिगो का बोलना यह है कि देखिए अगर एक दिन में नंबर ऑफ फ्लाइट्स ज्यादा है, अगर एक दिन में नंबर ऑफ फ्लाइट 1600 से ज्यादा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि फ्लाइट बहुत पैसा कमा रही है, एयरलाइन बहुत पैसा कमा रही है, एयरलाइन पहले जितना पैसा नहीं कमा पा रही है। ये कौन से लॉजिक पे बोला जा रहा है? तो एयरलाइन इंडिगो का यह बोलना है कि जो इनके ब्लॉक आवर्स हैं पर डे एवरेज वो 11 घंटे हैं, कोविड पैंडेमिक से पहले साढ़े तेरह घंटे थे। अब आप बोलोगे ब्लॉक our क्या होता है, तो समझिए, आप अगर प्लेन में बैठे हो तो प्लेन में बैठने के बाद जब प्लेन का दरवाजा बंद होता है तब से लेके फ्लाइट उड़ी, फिर लैंड की और लैंड करने के बाद रुकी और जब प्लेन का दरवाजा खुला, तो दरवाजा बंद होने से लेके उड़ने से लेके फिर दरवाजा खुलने तक के बीच का जो टाइम होता है इसको बोला जाता है ब्लॉक our.
और एक पर्टिकुलर प्लेन के मान लो एक दिन के अंदर 11 घंटे का ये ब्लॉक आवर है, तो आप बोलोगे कि भाई 11 घंटे की उसकी फ्लीट यूटिलाइजेशन है। फ्लीट यूटिलाइजेशन नाम का एक शब्द, टेक्निकल शब्द इस्तेमाल किया जाता है एविएशन इंडस्ट्री में। तो जितना ज्यादा प्लेन्स का फ्लीट यूटिलाइजेशन होगा उतनी ही वो एयरलाइंस प्रॉफिटेबल होगी, ऐसा बोला जाता है, क्योंकि उतने ही समय वो हवा में है, उतना ही वो पैसा कमा रही है। तो कॉमर्शियल टर्म्स में ये ब्लॉक आवर्स और फ्लीट यूटिलाइजेशन, ब्लॉक आवर का मतलब समझा दिया, फ्लीट यूटिलाइजेशन का मतलब समझा दिया। अब कोविड का बोलना है, सॉरी इंडिगो का बोलना है कि कोविड पैंडेमिक से पहले ये फ्लीट यूटिलाइजेशन साढ़े तेरह घंटे था और अब ग्यारह घंटे है, मतलब ऑन एन एवरेज प्रतिदिन ढाई घंटे गिर गया फ्लीट यूटिलाइजेशन। मतलब ऐसे बहुत से एयरक्राफ्ट हैं जो कि कम उड़ रहे हैं या फिर ग्राउंडेड है, अभी उड़ ही नहीं रहे हैं। तो यहाँ पे जो कंपनी है वो ओवरऑल नंबर ऑफ फ्लाइट से चीजों को एसेस नहीं कर रही है, उनके फ्लीट यूटिलाइजेशन से कर रही है। मतलब कि आप समझ लो कि जितने भी इंडिगो के एयरक्राफ्ट हैं उनका कितना ब्लॉक और हुआ divided by number of aircraft, एक दिन के लिए आप इस डाटा को मेजर कर लो, एवरेज डाटा को, और इसके बेसिस पे डिसाइड हो जाता है कि भाई फ्लीट यूटिलाइजेशन कितना है। तो इंडिगो का बोलना है कि कोविड से पहले साढ़े तेरह घंटे था, अब ग्यारह घंटे है, तो ऑब्वियस सी बात है हमारी प्रॉफिटेबिलिटी उतनी नहीं है। एक तो ये पॉइंट हुआ कोविड का, ये इंडिगो का। दूसरा इंडिगो ये बोल रहा है कि भाई दुनिया भर में जो तेल के दाम है, एविएशन टर्बाइन फ्यूल, वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। अब कुछ हद तक देखिए ये बात कोविड इनकी इंडिगो वालों की सही है कि एविएशन टर्बाइन फ्यूल के दाम बढ़े और उसके चलते ट्रांसपोर्ट के भी दाम बढ़ेंगे। एविएशन टर्बाइन फ्यूल एक बहुत ही मेजर कह सकते हैं कॉस्ट कंपोनेंट होता है एक फ्लाइट जर्नी का। एक बात ये हो गई। तीसरा, यहाँ पे इंडिगो ने पायलट इंडक्शन के समय एक नई ट्रेनिंग कोर्स लॉन्च किया है, तीन महीने का, उसको बोलते हैं कल्चर ट्रेनिंग। जो नए नए पायलट्स आते हैं इंडिगो के अंदर, उनको यहाँ पे कल्चर ट्रेनिंग दी जाती है कि इंडिगो का जो वर्ल्ड कल्चर है उसके साथ वो जेल कर सके। अब अक्सर कर क्या होता है, देखिए इंडिगो के अंदर पायलट्स का रोस्टर निकाला जाता है। रोस्टर समझते हो? किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में काम, ऑफिस में काम करोगे, किसी भी कंपनी में काम करोगे, वहाँ पे रोस्टर्स निकलते हैं अक्सर कर कि भाई कौन से समय पे किस डिपार्टमेंट में किसकी ड्यूटी लगेगी। तो किसी पायलट की अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट कर दी, किसी पायलट की लेट नाइट फ्लाइट कर दी, और ये रोस्टर निकलता है कंपनी के मैनेजमेंट की तरफ से। तो अगर गलत समय पे फ्लाइट हो गई तो वो पायलट जाके शिकायत करता है कि साहब मेरी इस समय पे आपने फ्लाइट को डाल दी, सुबह डाल देते, इस समय पे आपने मेरा फ्लाइंग टाइम डाल दिया। तो इसको बोला जाता है रोस्टर निकालना। तो यहाँ पे जो फ्रेशली रिक्रूटेड पायलट्स होते हैं उनकी तीन महीने की कल्चर ट्रेनिंग चलाई जाती है, जिसमें उन पायलट्स को सिखाया जाता है कि भाई आप एक रिस्पॉन्सिबल जॉब कर रहे हैं, आपको रोस्टर के साथ और शेड्यूलिंग के साथ बना के चलना पड़ेगा, आप शिकायत नहीं कर सकते हैं। तो कंपनी का बोलना है कि इस ट्रेनिंग के चलते उनका खर्चा ज्यादा हो रहा है। तो ओवरऑल कंपनी अपनी बढ़ी कॉस्ट के बेसिस पे ये जो एम्प्लॉयज की घटी सैलरी है इसको जस्टिफाई कर रही है। तो हमने कंपनी का व्यू पॉइंट देखा, हमने इंडिगो के पायलट्स का व्यू पॉइंट देखा, उसके साथ साथ हमने कुछ टेक्निकल वर्ड्स के बारे में जाना, एक ब्लॉक आवर्स के बारे में जाना, एक फ्लीट यूटिलाइजेशन के बारे में जाना।
एक हमने एयरलाइन इमरजेंसी frequency 121.5 मेगाहर्ट्ज जिसको गार्ड frequency बोलते हैं, इसके बारे में जाना। तो ये थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस न्यूज़ था। I hope आपको पसंद आई हो दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। If possible friends join button दबा के हेल्प करें। नीचे अगर आप देखो तो एक सुपर thanks का आइकन एक्टिव हो चुका है, तो आप उसको क्लिक करके ओवरऑल यहाँ पे एक छोटी सी हेल्प भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। Have a great day friends, good bye. ध्यान रखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। I hope आपको वीडियो इंफॉर्मेशनल लगी हो।